दोस्तों आपना एक बॉटल से ना लीटर वाली बॉटल से कोई सी भी तोना इसे नामना एक पॉट बनाएंगे प्यारा सा तो चलें स्टार्ट करते हैं इसके लिए आपको एक कटर चाहिए कटरोगा थोड़ा सा खोलेंना और यह जो यह पॉइंट नहीं यहां पर यह वाला आपना तोन यह मैंने काड़ लिए इसको सीधा करने के लिए ना इसको मैं कटर लाता हूँ तो हम ना भी सेज पॉइंट को सीधा करेंगे जरूरी नहीं है करना लेकिन अच्छा लगेगा आपने इस लाइन के दियान रहना है तो यह नहीं रभा वो तक सैट है अब हम ना इसको को आपोशन करेंगे यहां से गाटेंगे तो यह सीधा हो गया आपना हमना इसको एसे अंदर दबा देना ऐसे यहां करके ना आप हमें इसको बंद करना पड़ेगा इसे गल्यू से या उससे हीट गन से तो अभी मैं आपके सामने इसको बंद करता हूँ तो यह मारे एक शोटा सा प्यार असा बाट बन जाएगा इसे जिसमें अभी यहां पर प्लांस लगाएंगे तो चलें अभी में आता हूं तो दोस्तो आप यहां एलफी भी लगा सकते हैं तो में पास नहीं हीट गन है तो यह सची मिलती इतनी महिंगी नहीं होती मैंने 150 की यह ली थी आइटिंक सो और यह था 20 रुपीस के यह थे पहले नहीं को साल पहले आप यह करांट रेड नहीं पता तो आप यह लगा सकते हो यह आप यह लगा करना है आपने ना तो इससे यह लगा के पहले फिर इसको नहीं यहां से ना हलका सा फिन श्रच्च दे देनी है ऐसे तो यह देखें यह अब राड़ी है इसके साथ चिपक गया है तो मैं आपको रिकमेंट करूंगा है कि आप यह ले लो आप मेंगे हम यह 200 होगी मिल जाएगी और यह मिल जाएगा 30 का होगा तो इतने पैसे आपके नहीं लगेंगे पर और यह जाएगे तो यह मारी एवी चोड़ा सपोर्ट रेडी होगी है अब इसको कलर करना चाहे तो कलर भी कर सकते हैं अब मैं यहां पर करूंगा इसके होल्स तो दोस्तों आपने इसको गरम करके नहीं इसमें अश्रू कर लेनी है यह देखें बड़ी ईसली होगा हो एक इम शर्हुम कहले, उसमें किने टौन जाना की है deployed मोजप कर दो न कीजिया ते उसमें झाल, उसमें हम वोग भूती है। तो अब पार पत्व हुआ होति हैं, टील इसपन अकप पड़यों तो और आफ उसमें अगल و नकित। के लिए और एक यहां पर किया है और एक नीचे ट्रेने जॉल किया है तो इस धकल किया में जरूरत नहीं बढ़ेगी क्योंकि यहां भी प्लार लगेगा यहां भी यहां भी यहां भी अब इसमें पीट मॉस बढ़ते हैं और फिर इसमें न कटिंग लगाते हैं मैं पीट मॉस अग्सलिए है अपमेश मेन बीट मोड़ गट तो तो यह हमारा पॉर्ट रेड़ी है अब हम इसमें लगाएंगे प्लांट्स इसमें थोड़ी सी और फीट माउस भाट लें तो इसके ना नीचे से ना हमें दो पत्ते वैसे निकालने पड़ेंगे लेकिन ये फिर ऐसे भी ग्रोव कारी जाएगा तो ये आगे ऐसे इसके नीचे वाले पत्ते काट दे तो बेतर है इसको हम लगा देंगे एक ऐसे एक मिन्ट मुझे कुछी जलाने पड़ेगी चले क्योंकि टैनी नरमा मैं इसको बहुत कंपक्ट करती है तो इसको होल करना पड़ेगा तो ये एक लगी एक ये लगा देते हैं यहां पर इसको बेड़ेगी बेबी संदोर इसको भी मैं इसको अंदर दाली इसको में फिर लगाना पड़ेगा इसको मैं बगाया पते काट वी डाल दो ताकि पास से अंदर तो दो एक जगा पर एक जगा पर और ये जगा पर मैं ये दो लगा देता हूं इसके नीचे वाले पत्ते होताने पड़ेंगे क्योंकि यह असे लगता नहीं है कि अ कि यह तो यह हमारा नाजाब यह तीनों के निर्णाने बेल्स हैं यह भी बेबी संदोर यह भी बेबी संदोर और यह यह चोट एच वीरी यह उपर यह पड़ेगा तो यह बहुत ही प्यारा लगेगा चलिए हमें इसको पानी देता हूं फिर आप से मिलता हूं तो चलिए अब इसको पानी देते हैं ताकि यह पक्के हो जाएं और इनकी मट्टी बैड़ जाएं तो अब मैं इसकी स्ट्रिंग लगाता हूं और फिर इसको हैं करके दिखाता हूं अगर आप से पेंट का दें तो यह बहुत ही प्यारा लगेगा और स्ट्रिंग आप कोई कलर वाली ले लें जैसे रैड़ वाली और जब यह बड़े होंगे ना तो देखेगा कितने प्यारे लगते हूं यह समें से कोई भी नहीं बरेगा तो अगर आपको ना यह जीरो कोस्त आपको इस पर प्याविश नहीं लगाना पड़ेगा इस आइडिया पर तो ना आपको एक वेस्ट बोटल चाहिए होगी और हाँ आपको एलफी लेनी पड़ेगी अगर आपको गलू है तो वह बहुत अच्छी बात है और आपना इसको और यह जो बीबी सन्रोज यह ऐसे हो जाएंगे यह देखियो मैं आपको घर पर जिसमें कर्टिंग काटी है तो जब यह बड़े हो जाएंगे तो यह ऐसे हो जाएंगे फिर यह बहुत ही प्याद लगेगा हद्ट अपसे निसके फूल होंगे और यह बोटल अच्छा आप मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें, अल्लाह।